Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएँगे मेथी मसाला पूरी। जी हाँ, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप इसकी पूड़ी बना सकते हैं, परांठे या फिर रोटी की तरह भी आप इसे सिंपल बना सकते हैं। आप इसे सफ़र में लेके जा सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, मसालेदार है। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी रेसिपी आपको पसंद आएगी और अगर आपको पसंद आती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आप हमारा कोई भी नया वीडियो मिस ना करें। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने ये डेढ़ कप गेहूँ का आटा लिया है। अब हम इसमें आधा कप बेसन डाल देंगे। एक छोटी चम्मच हरी मिर्च जो बिल्कुल बारीक काट ली है हमने। एक चम्मच अदरक का पेस्ट डालेंगे। तीन बड़े चम्मच दही डालेंगे, ये ताज़ा दही है। एक बड़ा चम्मच पुदीना बारीक कटा हुआ। आधा कप मेथी लेंगे जो हमने बिल्कुल बारीक काट ली है इस तरह से। दो से तीन बड़े चम्मच हरा धनिया बारीक कटा हुआ। और ये एक आलू जो हमने बिल्कुल बारीक तरफ से ग्रेट कर लिया है, ये आप देख सकते हैं। और इसे पानी में डालकर रख दें और फिर निचोड़ कर हम इसे यूज़ करेंगे। अब हम इसमें दो छोटी चम्मच नमक डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधी छोटी चम्मच काला नमक, आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर और आधी छोटी चम्मच हम रेड चिली फ्लेक्स डालेंगे। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स ना हो तो आप इसमें लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका सख्त आटा तैयार करेंगे। हम इसमें पहले हल्दी डालना भूल गए हैं, तो अब मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच हल्दी डाल रही हूँ। आप पहले ही डाल दें जब हमने सारे मसाले डाले थे। और आप देख सकते हैं हमने इसका बिल्कुल सख्त आटा तैयार कर लिया है, क्योंकि ये बाद में थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाता है मसालों की वजह से और आलू की वजह से। अब हम इसके ऊपर एक चम्मच तेल डालेंगे और आटे को तेल से अच्छे से कोट कर लेंगे। और अब हम इसे ढक करके कम से कम 20 से 25 मिनट के लिए एक साइड में रख देंगे। हमने इसे मलने में आधा कप से थोड़ा सा कम पानी यूज़ किया है। आप देख सकते हैं हमने आधा कप से इतना सा पानी बच गया है हमारा। अब हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और इसमें से छोटी-छोटी पेड़ियाँ बनाएंगे। जितनी आप पूड़ी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप इसमें पेड़े बना लें। ये हमने सारे पेड़े तैयार कर लिए हैं। अब हम इनको बेलेंगे। सूखा आटा थोड़ा सा लगाएंगे पेड़े पर और इसे बेल लेंगे।
इन्हें बेलना काफ़ी आसान है। और ये सारी पूड़ियाँ हमने इस तरह से पहले बेल ली हैं तो अभी इन्हें हमें फ्राई करेंगे। हमने कढ़ाई में तेल पहले से गर्म कर लिया है। हम इसमें थोड़ा सा आटा डालकर देख, चेक करेंगे इस तरह से। ये आटा एकदम से ऊपर भी नहीं आ रहा है, अभी तेल थोड़ा कम गर्म है तो हम इसे थोड़ा सा और गर्म होने देंगे। ये अच्छे से ब्राउन हो चुका है, इट मीन्स हमारा जो तेल है वो अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें पूड़ी डालेंगे और इसे ऊपर से इस तरह से हल्का हल्का दबाते हुए इसे फुला लेंगे। ये आप देख सकते हैं पूड़ी कितने अच्छे से फूल गई है। अगर आप इस आटे को 10 से 15 मिनट रेस्ट देंगे तो जो पूड़ियाँ होंगी वो थोड़ी कम फूलेंगी और अगर आप 20 से 25 मिनट इस आटे को रेस्ट देते हैं फिर इसको दोबारा मलेंगे तो पूड़ियाँ बहुत अच्छे से फूलेंगी। और इसी तरह से हम सारी पूड़ी फ्राई कर लेंगे। और ये पूड़ी जब आप बाद में कैसरोल में रख देंगे तो काफ़ी सॉफ्ट हो जाती हैं क्योंकि इसमें आलू और दही डला हुआ है। तो आप इसे लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और सफ़र में भी लेके जा सकते हैं और ये दो से तीन दिन तक ख़राब भी नहीं होंगी। और ये खाने में तो बहुत टेस्टी हैं ही, बहुत मसालेदार और बहुत मेथी वाली। तो लीजिए, हमने सारी पूड़ी अपनी फ्राई कर ली है। आप इसे अचार और दही के साथ गर्मा गर्म सर्व करें। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। आपके इसके साथ किसी सब्ज़ी की या किसी भी और चीज़ की आपको ज़रूरत नहीं है। आप इसे खाली चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आप इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और कमेंट बॉक्स में बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। तो अब मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, thanks for watching.